हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप लोग और कैसी चल रही है आपकी स्टडी? जैसा कि जानते हैं कि कंप्यूटर से जुड़े जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न होते हैं वो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होता है। अगर आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम की भी तैयारी कर रहे हैं या किसी बोर्ड एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, है ना, या किसी भी प्रकार का अगर आपको एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें कंप्यूटर काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है आपके एग्जाम में, ठीक है। तो कंप्यूटर से जितने भी जुड़े प्रश्न आईएमपी है यानी इंपॉर्टेंट प्रश्न है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। टोटल 50 प्रश्न मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में, तो शुरू से लेकर के लास्ट तक देखना, ओके। और मैं आपको बता दूं कि अगर आप सोचते हैं ये कि हम कंप्यूटर में महारथी हासिल किए हुए हैं तो भाई ये तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देख लेना कि आखिर अभी तक आपने क्या याद किया और क्या नहीं याद किया वो पता चल जाएगा इसमें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आइए सबसे पहला प्रश्न ले लेते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं पहला प्रश्न हमारे पास है कि वाईफाई का पूरा नाम क्या है। ये आपसे पूछा जा रहा है। वाईफाई, वाईफाई जो हम लोग यूज करते हैं घरों में या फिर दुकानों में या कंपनियों में, ठीक है, जिसे हम अपना मोबाइल कनेक्ट करके रखते हैं नेट से, है ना। तो ये वाईफाई का पूरा नाम क्या होता है ये आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है आप देख सकते हैं, उत्तर मैंने लिखा कि वायरलेस फिडेलिटी, ठीक है, फिडेलिटी, वायरलेस फिडेलिटी, ओके, ये हमारे पास आंसर है। इसी प्रकार चलते हैं प्रश्न क्रमांक दो की ओर। तो दो में आप देख सकते हैं लिखा गया है कि किसी भी ब्राउजर, ब्राउजर यानी जैसे कि क्रोम ब्राउजर हो गया, यूसी ब्राउजर हो गया, है ना, तो कोई भी ब्राउजर, तो किसी भी ब्राउजर या वेबसाइट का पहला पेज क्या कहलाता है। यानी जब हम क्रोम ब्राउजर ओपन करते हैं या यूसी ब्राउजर, तो पहला जो पेज आता है उसको हम क्या कहते हैं, तो उसको हम कहते हैं होम पेज। इसका राइट आंसर होम पेज। इसी प्रकार चलते हैं प्रश्न क्रमांक थ्री की ओर। तो थ्री में आप देख सकते हैं लिखा गया कि मॉडेम, ठीक है, मॉडेम किससे जुड़ा होता है ये आपसे पूछा जा रहा है। तो इसका सही आंसर टेलीफोन लाइन से जुड़ा होता है मॉडेम, ओके। इसी प्रकार चलते हैं प्रश्न क्रमांक फोर की ओर। तो फोर में यहाँ पे दिया गया है कि कोड की स्क्रैम्बलिंग को क्या कहा जाता है, ठीक है, कोड की स्क्रैम्बलिंग को क्या कहा जाता है। उत्तर मैंने लिखा है एनक्रिप्शन। क्या कहा जाता है? एनक्रिप्शन कहा जाता है। इस बात को याद रखना। तो कंप्यूटर से जुड़े जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो मैं आपके सामने लेकर के आया हूँ। कई बार एग्जाम में पूछा भी जा चुका है ये सब क्वेश्चन, ठीक है। तो प्रश्न क्रमांक फाइव की ओर चलते हैं। तो फाइव में देख सकते हैं यहाँ पे लिखा गया है कि बिजली की फिला, फिलपता, वी, सॉरी विफलता, बिजली की विफलता के दौरान डेटा के नुकसान को रोकने के लिए किस डिवाइस का प्रयोग किया जाता है।
तो इसका सही आंसर यूपीएस, ठीक है, यूपीएस का, ओके। और यू जब बिजली कट जाता है तो यूपीएस कुछ समय तक इसको चलाए रखता है, ठीक है, ताकि अगर आप कोई काम कर रहे हैं तो जल्द से जल्द कर लें, ठीक है। नहीं तो अगर अचानक कट जाएगा तो आप काम नहीं कर पाओगे जो आप कर रहे हैं, ठीक है, तो बहुत डिस्टर्ब हो जाता है उसमें। तो यूपीएससी काम करता है उसमें। प्रश्न क्रमांक सिक्स की ओर चलते हैं तो सिक्स में दिया गया कैथोड रे ट्यूब, ठीक है, कैथोड रे ट्यूब यानी सीआरटी का उदाहरण है तो मॉनिटर। क्या है इसका उदाहरण? मॉनिटर, ठीक है। इसी प्रकार चलते हैं प्रश्न क्रमांक सेवन की ओर। तो आप देख सकते हैं प्रश्न क्रमांक सेवन में दिया गया कि कंप्यूटर नेटवर्क में लैन का पूर्ण रूप क्या होता है। कंप्यूटर नेटवर्क में लैन का पूर्ण रूप क्या होता है, तो यानी पूरा नाम इसके इससे पूछा जा रहा है, तो इसका सही आंसर है लोकल एरिया नेटवर्क। क्या होता है? लोकल एरिया नेटवर्क, ये हमारे पास सही आंसर हो गया। प्रश्न क्रमांक आठ की ओर चलते हैं तो आठ में दिया गया है कि इंटरनेट पर डेटा ट्रांसमिशन को नियंत्रित करने के लिए नियमों और प्रक्रियाओं का सेट क्या कहलाता है, ये आपसे पूछा जा रहा है। इसका सही आंसर है प्रोटोकॉल्स। क्या कहलाता है? प्रोटोकॉल्स, ओके। इसी प्रकार चलते हैं प्रश्न क्रमांक नौ की ओर। तो नौ में दिया गया है कि डैश छोटे ग्राफिकल, ठीक है, डैश छोटे ग्राफिकल चिन्ह होते हैं जो कंप्यूटर स्क्रीन पर प्रदर्शित होते हैं, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो इसका सही आंसर है आइकॉन। क्या होगा दोस्तों इसका सही आंसर? आइकॉन। प्रश्न क्रमांक दस की ओर चलते हैं तो दस में दिया गया है कि चार बीट अथवा हाफ बाइट, चार बीट या अथवा हाफ बाइट, ये दोनों एक ही बात है। तो चार बीट अथवा हाफ बाइट डैश कहलाता है। क्या कहलाता है? तो निब्बल कहलाता है। क्या कहलाता है? निबल कहलाता है, ओके। तो प्रश्न क्रमांक ग्यारह में देख सकते हैं लिखा गया है कि कंप्यूटर में बग एक तरह का डैश होता है, तो एरर कहलाता है। क्या कहलाता है? एरर। यानी कंप्यूटर में जब बग हो जाती है, प्रॉब्लम आ जाती है, उसे हम क्या कहते हैं? एरर कहते हैं, ओके, एरर। तो इसी प्रकार चलते हैं प्रश्न क्रमांक बारह की ओर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रश्न क्रमांक बारह में दिया गया है कि बाइनरी अंक अर्थात जीरो और एक, जीरो और एक को हम बाइनरी अंक बोलते हैं, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। तो बाइनरी अंक जीरो और एक को संयुक्त रूप से डैश कहते हैं। क्या कहते हैं? बीट कहते हैं। जीरो और एक को क्या कहते हैं? कंप्यूटर की भाषा में बीट कहते हैं, और यह जो होता है जीरो और एक बाइनरी अंक होता है, ठीक है। प्रश्न क्रमांक तेरह की ओर चलते हैं तो तेरह में दिया गया कि टीडीएमए का पूर्ण रूप क्या होता है, यानी टीडीएमए का फुल फॉर्म आपसे पूछा जा रहा है। उत्तर है टाइम डिवीजन मल्टीप्लाई एक्सेस, ठीक है।
मल्टीपल एक्सेस आप कह सकते हैं, time division multiple access. Okay, ये हमारे पास होता है। चलिए प्रश्न क्रमांक चौदह की ओर चलते हैं। तो चौदह में दिया गया है एम आई सी आर प्रणाली का उपयोग मुख्यतः कहाँ होता है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। सारे के सारे जो क्वेश्चन है वो पूछे गए हैं और सब इंपॉर्टेंट है। एम आई सी आर प्रणाली का उपयोग मुख्यतः कहाँ होता है? तो बैंकों में होता है, ठीक है। एम आई सी आर का प्रणाली का उपयोग मुख्यतः रूप से बैंकों में ज़्यादातर होता है, ठीक है। तो प्रश्न क्रमांक पंद्रह की ओर चलते हैं। तो पंद्रह में दे रखा है कि कंप्यूटर डैश सिग्नलों के रूप में डाटा भेजते एवं प्राप्त करते हैं, यानी जो कंप्यूटर होता है हमारा वो किस सिग्नल के रूप में डाटा भेजता है और प्राप्त करता है? तो डिजिटल रूप में, कंप्यूटर डिजिटल रूप में ही प्राप्त करेगा ना। प्रश्न क्रमांक सोलह की ओर चलते हैं। तो सोलह में दे रखा है कि डायरेक्टरी के भीतर डायरेक्टरी को क्या कहते हैं, डायरेक्टरी के भीतर डायरेक्टरी को क्या कहते हैं, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो उत्तर में दिया गया है कि सब डायरेक्टरी हम कहते हैं। क्या कहते हैं? सब डायरेक्टरी। ओके, ये हमारे पास आंसर हो गया। चलिए प्रश्न क्रमांक सत्रह की ओर चलते हैं। तो सत्रह में दिया गया है कि इंटरनेट में प्रयुक्त होने वाली भाषा है, इंटरनेट में प्रयुक्त होने वाली भाषा है, तो क्या है भाषा? तो ये है जावा। क्या है भाषा? जावा। इंटरनेट में जो भाषा होता है वो कौन सा भाषा होता है? जावा होता है, ठीक है। इसी प्रकार चलते हैं प्रश्न क्रमांक अठारह की ओर। तो प्रिय छात्रों यहाँ पे देख सकते हैं प्रश्न क्रमांक अठारह में दिया गया कि मॉनिटर के डिस्प्ले के आकार को कैसे मापा जाता है, यानी मॉनिटर के डिस्प्ले जो होता है उसके आकार को हम कैसे मापते हैं? तो डायगनली से। क्या चीज़ से? डायगनली से हम मापते हैं। इसका उत्तर डायगनली है, ठीक है। प्रश्न क्रमांक उन्नीस की ओर चलते हैं। उन्नीस में दे रखा है कंप्यूटर में प्रयोग होने वाली जावा भाषा को किस कंपनी ने बनाया है। कंप्यूटर में जो जावा भाषा होता है उसमें किस कंपनी ने बनाया है ये पूछा जा रहा है, ठीक है। तो इसका सही आंसर है दोस्तों, तो इसका सही आंसर है ओरेकल, ठीक है। तो इसी प्रकार चलते हैं प्रश्न क्रमांक बीस की ओर। तो बीस में आप देख सकते हैं लिखा गया कि सी भाषा को, क्या है, सी भाषा को किसने बनाया है? तो इसका सही आंसर है डेनिस रिट, रिटची, ठीक है। डेनिस रिटची ने बनाया है सी भाषा को, ठीक है। प्रश्न क्रमांक इक्कीस की ओर चलते हैं। इक्कीस में दिया गया है यहाँ पे पेरेलेल, पेरेलेल पोर्ट है ना, पेरेलेल नहीं होगा, पैरेलल पोर्ट होगा, ठीक है, पैरेलल होगा। क्या होगा? पैरेलल पोर्ट। यहाँ इंग्लिश में लिखा गया पैरेलल पोर्ट में मुख्यतः किसे कनेक्ट करते हैं, पैरेलल पोर्ट में किसे कनेक्ट करते हैं? तो प्रिंटर को। प्रिंटर को हम पैरेलल पोर्ट को में, पैरेलल पोर्ट को हम प्रिंटर में कनेक्ट करते हैं, ठीक है। ये हमारे पास है। अब एग्जाम में पूछे तो आप जवाब दे देना आसानी से। चलिए प्रश्न क्रमांक हम तेईस की ओर चलते हैं, सॉरी बाईस की ओर। बाईस में दिया कि फेसबुक का पुराना नाम क्या था, ठीक है, जो फेसबुक आप लोग चलाते हैं, तो फेसबुक का पूरा नाम क्या है? तो इसका सही आंसर है फेसमास, ठीक है, क्या? फेसमास।
प्रश्न क्रमांक तेईस की ओर चलते हैं। तो तेईस में दे रखा है कि नेटवर्क में कंप्यूटर को जोड़ने की भौगोलिक व्यवस्था को क्या कहा है, कहा जाता है ना। नेटवर्क में कंप्यूटर को जोड़ने की भौगोलिक व्यवस्था को क्या कहा जाता है? तो इसका सही आंसर है टोपोलॉजी। क्या इसका आंसर? टोपोलॉजी, टोपोलॉजी। ओके, चलिए प्रश्न क्रमांक 24 की ओर चलते हैं। तो प्रश्न क्रमांक 24 में आप देख सकते हैं लिखा गया है कि ओ एस आई का पूर्ण रूप क्या होता है। ओ एस आई का पूर्ण रूप क्या होता है ना। तो इसका सही आंसर है ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन। क्या होता है? ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन होता है। और मैंने इस तरह से लिख दिया, सब एक इंग्लिश में बाकी दो हिंदी में, है ना। तो आप लोग ठीक कर लेना। इसी प्रकार चलते हैं प्रश्न क्रमांक 25 की ओर। तो 25 में दे रखा है कि ओ एस आई मॉडल में, है ना, ओ एस आई मॉडल में कितने लेयर्स होते हैं? तो इसका सही आंसर है सात लेयर्स होते हैं। कितने लेयर्स? तो सात लेयर्स होते हैं। चलिए प्रश्न क्रमांक 26 में चलते हैं। तो 26 में दिया गया है कि सॉफ्टवेयर कोड में त्रुटियां ढूंढने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? सॉफ्टवेयर कोड में त्रुटियां ढूंढने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? डिबलिंग कहते हैं। क्या कहते हैं? डिबलिंग। ओके, तो इसी प्रकार चलते हैं प्रश्न क्रमांक 27 की ओर। तो 27 में दिया गया है कि किसी भी वेबसाइट में एच टी टी पी क्या होता है। एक होता है H T T P S और यहाँ पूछा जा रहा है एच टी टी पी क्या होता है। ठीक है, तो इसका सही आंसर है प्रोटोकॉल होता है। क्या होता है? प्रोटोकॉल होता है। एच टी टी पी जो ये होता है ये ज़्यादा क्या कहते हैं ना, सेफ नहीं होता है। H T T P S जो होता है ना वो लिंक सेफ होता है, क्योंकि किसी भी लिंक से पहले देखिएगा तो H T T P S या एच टी टी पी होता है, तो H T T P secure नहीं होता है, इसमें हैकिंग का ज़्यादा चांस होता है। लेकिन एच टी टी पी एस वाले लिंक पर उसमें हैकिंग का बहुत कम चांस होता है। ठीक है, वो नीला कलर का होगा। ठीक है, अगर रेड होगा तो भाई कभी क्लिक मत करना, नहीं तो आपका डाटा हैक हो सकता है। ठीक है, प्रश्न क्रमांक चलते हैं अट्ठाईस की ओर। अट्ठाईस में दे रख दे रखा है कि गणना, ठीक है, गणना और तुलना के लिए कंप्यूटर के किस भाग का प्रयोग करते हैं? तो इसका सही आंसर है एल यू भाग का। ठीक है, ए एल यू भाग का, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। ठीक है, अर्थमेटिक्स लॉजिक यूनिट। ओके, इसका फुल फॉर्म है। चलिए प्रश्न क्रमांक उनतीस की ओर चलते हैं। तो प्रिय छात्रों, प्रश्न क्रमांक उनतीस में आप देख सकते हैं लिखा गया कि डॉट मैट्रिक्स एक तरह का डैश है। डॉट मैट्रिक्स एक तरह का क्या है? तो ये है इसका सही आंसर प्रिंटर है। ठीक है, प्रश्न क्रमांक तीस में आप देख सकते हैं कंट्रोल शिफ्ट और अल्ट कुंजियां को क्या कहते हैं? तो मॉडिफायर कहते हैं। कंप्यूटर में कंट्रोल शिफ्ट अल्ट है ना, इस सबको क्या बोलते हैं? तो मॉडिफायर बोलते हैं। ठीक है, इसका उत्तर मॉडिफायर। प्रश्न क्रमांक तो प्रश्न क्रमांक 31 की ओर चलते हैं। तो 31 में दे रखा है कि पहला कंप्यूटर माउस किसने बनाया था? तो इसका सही आंसर है डगलस एंजलबर्ट, ठीक है, डगलस एंजलबर्ट, ओके, इसका सही आंसर है। कंप्यूटर जो पहला कंप्यूटर माउस किसने बनाया था याद रखना, तो डगलस एंजलबर्ट, ठीक है। प्रश्न क्रमांक 32 की ओर चलते हैं। तो 32 में दिया गया है कि log in name, log in name, log in name तथा पासवर्ड के सत्यापन की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो ऑथेंटिकेशन, है ना, ऑथेंटिकेशन के लिए आपको क्या मांगता है, लॉगिन और पासवर्ड आपसे मांगता रहता है ना, लॉगिन नेम, ठीक है। अगला चलते हैं प्रश्न क्रमांक 33 की ओर। तो 33 में दिया गया है कि कोड को सांकेतिक शब्दों में बदल बदलना क्या कहलाता है? कोड को सांकेतिक शब्दों में बदलना क्या कहलाता है? तो इसका सही आंसर है इंक्रिप्शन। क्या कहलाता है? इंक्रिप्शन कहलाता है, ठीक है। चलिए इसी प्रकार चलते हैं प्रश्न क्रमांक 34 की ओर। तो प्रश्न क्रमांक यहाँ 34 आप देख सकते हैं, कंप्यूटर वायरस डैश होती है, कंप्यूटर वायरस डैश होती है। तो इसका सही आंसर है कंप्यूटर प्रोग्राम होता है। क्या होता है? कंप्यूटर प्रोग्राम, ठीक है। कंप्यूटर वायरस क्या होता है? कंप्यूटर प्रोग्राम होता है। प्रश्न क्रमांक 35 की ओर चलते हैं। तो 35 में दिया गया है कि वायरस का विस्तार रूप क्या होता है, वायरस का विस्तार रूप क्या होता है? तो इसका सही आंसर है, देखो यानी फुल फॉर्म आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है, विटल इंफॉर्मेशन, ठीक है, vital information resources under size, ये हाँ इसका फुल फॉर्म होता है वी I R U S का, ठीक है, विस्तार पूर्वक इसका विस्तारित विस्तृत नाम आप कह सकते हैं। प्रश्न क्रमांक चलते हैं 36 की ओर। तो 36 में दे रखा है कि कौन सा सॉफ्टवेयर शिफ्ट रेप्लिकेटिंग सॉफ्टवेयर है जो फाइल्स और सिस्टम को क्षति पहुंचाता है? तो यह वार्म, ठीक है, क्या वार्म, ठीक है, कौन सा सॉफ्टवेयर है? तो यह है वार्म, ठीक है। प्रश्न क्रमांक हम चलते हैं 27 की ओर। तो 27 में आप देख सकते हैं, 27 में लिखा, सॉरी सैंतीस है ना, सैंतीस में दे रखा है कि एक कंप्यूटर वायरस सामान्यतः, एक कंप्यूटर वायरस सामान्यतः स्वयं को अन्य कंप्यूटर प्रोग्राम से जोड़ लेता है, डैश कहलाता है। तो ट्रोजन हॉर्स क्या कहलाता है? ट्रोजन हॉर्स कहलाता है, ठीक है। प्रश्न क्रमांक 38 में दे रखा है यहाँ पे कि डैश इलेक्ट्रॉनिक स्पैम का, स्पैम का प्रकार है जहाँ अवांछित संदेश ईमेल द्वारा भेजे जाते हैं। तो स्पैम मेल, स्पैम मेल जो होते हैं ईमेल द्वारा भेजे जाते हैं और ईमेल द्वारा जो भेजते हैं अगर उस पर क्लिक करते हो तो बहुत आपको क्षति हो सकता है, हैकिंग वगैरह के ज़्यादा चांसेस बने जाएंगे, ठीक है।
तो चलिए प्रश्न क्रमांक हम चलते हैं उनचालीस की ओर। तो प्रिय छात्रों, प्रश्न क्रमांक उनचालीस में देख सकते हैं कि कंप्यूटर हैकर से बचने के लिए डैश इंस्टॉल करना चाहिए, यानी कंप्यूटर हैकर जो होता है वो आक्रमण करता है, तो उसे बचने के लिए हमारे कंप्यूटर में क्या इंस्टॉल होना चाहिए? तो फायरवॉल। क्या होना चाहिए? फायरवॉल इंस्टॉल रहेगा तो हम कंप्यूटर जो हैकर होता है उससे हम बच जाएंगे, ठीक है। चलिए प्रश्न क्रमांक चालीस की ओर चलते हैं। तो चालीस में दे रखा है यहाँ पे कि निम्न में से कौन कंप्यूटर, निम्न में से कौन कंप्यूटर मेमोरी में प्रवेश होता है, परंतु यह न तो वायरस है और न ही अपने को मेमोरी में कॉपी करता है। तो इसका सही आंसर है लॉजिक बॉम्ब। क्या है दोस्तों इसका? Logic bomb. Okay, चलिए प्रश्न क्रमांक इकतालीस की ओर चलते हैं। इकतालीस में दे रखा है कि इंटरनेट पर प्रयुक्त होने वाला मानक प्रोटोकॉल है। इंटरनेट पर प्रयुक्त होने वाला मानक प्रोटोकॉल कौन है? तो इसका सही आंसर है टीसीपी और ऑब्लिक आईपी, टीसीपी ऑब्लिक आईपी, ठीक है, इसको ऑब्लिक बोलते हैं, ऑब्लिक। इंटरनेट पर प्रयुक्त होने वाला मानक प्रोटोकॉल कौन है? तो टीसीपी ऑब्लिक आईपी, ठीक है। चलिए प्रश्न क्रमांक बयालीस की ओर चलते हैं। तो बयालीस में दे रखा है कि एचटीएमएल में टैग्स जिसमें कीवर्ड होता है डैश के बीच होता है, तो एंगुलर ब्रैकेट्स के बीच, एंगुलर ब्रैकेट्स का सिंबल यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये सिंबल है एंगुलर ब्रैकेट्स। कौन सा ब्रैकेट्स? तो एंगुलर ब्रैकेट्स है, ठीक है। तो प्रश्न क्रमांक चलते हैं तैंतालीस की ओर। तैंतालीस में देखिए डब्ल्यू डब्ल्यू से क्या तात्पर्य है, यानी डब्ल्यू डब्ल्यू से क्या तात्पर्य है या डब्ल्यू डब्ल्यू का फुल फॉर्म, ठीक है। तो वर्ल्ड वाइड वेब, क्या है? वर्ल्ड वाइड वेब। ओके, ये हमारे पास आंसर हो गया। आइए प्रश्न क्रमांक अगला लेते हैं। तो प्रश्न क्रमांक 44 में आप देख सकते हैं लिखा गया है कि वर्ल्ड वाइड वेब का आविष्कार किसने किया था? तो यानी डब्ल्यू डब्ल्यू का आविष्कार किसने किया था? तो वो किया था टिम बर्नर्स-ली, बर्नर्स-ली ने, ठीक है, बर्नर्स-ली ने, टिम बर्नर्स-ली ने इसका की किसका आविष्कार किया? डब्ल्यू डब्ल्यू का, यानी वर्ल्ड वाइड वेब का। प्रश्न क्रमांक 45 की ओर चलते हैं। तो 45 में दिया गया है कि हम डैश का प्रयोग करके W W world wide web पर पहुंचते हैं, तो ब्राउजर, ठीक है, ब्राउजर जैसे यूसी ब्राउजर, क्रोम ब्राउजर है ना, तो इसका प्रयोग करेंगे तो डब्ल्यू डब्ल्यू पे हम पहुंचेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है प्रश्न क्रमांक 46 में आप देख सकते हैं लिखा गया है कि यूआरएल क्या होता है, यूआरएल क्या होता है ये आपसे पूछा जा रहा है। तो इसका उत्तर है किसी भी डॉक्यूमेंट या पेज का डब्ल्यू डब्ल्यू यानी वर्ल्ड वाइड वेब पर एड्रेस होता है, ठीक है। क्या होता है यूआरएल क्या होता है? तो किसी भी डॉक्यूमेंट या पेज का डब्ल्यू डब्ल्यू पर एड्रेस होता है। तो it means यहाँ समझो यूआरएल, जैसे कि आप मेरा चैनल है, ठीक है, तो चैनल का अगर लिंक कॉपी करोगे तो वो हमारा यूआरएल हो जाएगा, ठीक है, डब्ल्यू डब्ल्यू से स्टार्ट रहता है, ठीक है, उसमें रहता है, ये आप समझ गए होंगे। चलिए प्रश्न क्रमांक सैंतालीस की ओर चलते हैं। सैंतालीस में आप देखते हैं कि इंटरनेट पर सामान या वस्तुओं के लेन देन की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो ई कॉमर्स कहते हैं। क्या कहते हैं? ई कॉमर्स। ई कॉमर्स जैसे कि आप फ्लिपकार्ट से कुछ सामान मंगाते हैं, अमेजोन से मंगाते हैं, तो ये सब मंगाने की जो प्रक्रिया होती है ई कॉमर्स कहलाता है। क्या कहलाता है? ई कॉमर्स, है ना। अगर जैसे इंटरनेट पर सामान सामान जो है वस्तुओं के लेन देन करते हैं, लेन देन करते हैं, तो हमने कह सकते हैं कि भाई मैंने ई कॉमर्स से मंगवाया है या ई कॉमर्स किया है इस सामान के बीच, ठीक है। यानी किसी वेबसाइट से मंगाया है, किसी एप्लीकेशन से, है ना, जैसे फ्लिपकार्ट, अमेजोन, ठीक है। प्रश्न क्रमांक 48 की ओर चलते हैं। 48 में दिया कि विंडोज में आ, किसी टेक्स्टल टेक्स्टल के ढूंढने के लिए कुंजी है, कंट्रोल प्लस एफ है। विंडोज में किसी टेक्स्टल के ढूंढने के लिए कुंजी कौन सा है? तो कंट्रोल प्लस एफ है। चलिए प्रश्न क्रमांक उनचास की ओर चलते हैं। तो प्रिय छात्रों यहाँ पे देख सकते हैं प्रश्न क्रमांक जो हमारे पास उनचास है वो दिया है कि कट कमांड के लिए कीबोर्ड शॉर्टकट है, कट कमांड के लिए कीबोर्ड शॉर्टकट है, तो कंट्रोल प्लस एक्स, ठीक है, ये हमारे पास राइट आंसर है। प्रश्न क्रमांक हम 50 की ओर चलते हैं। तो कंप्यूटर में टास्क बार कहाँ रहता है? तो इसका सही आंसर है स्क्रीन के निचले वाले भाग पर। कहाँ रहता है? स्क्रीन के निचले वाले भाग पर। तो I hope कि यह 50 प्रश्न आपको समझ में आ गई होगी, सारे के सारे जो आपके एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, ठीक है, और मिनिमम कम से कम यार ना अपने 10 दोस्तों को शेयर कर देना, ठीक है। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।